Hlw friends, आज हम बात करेंगे ramvriksh benipuri जी का जीवन परिचय। ठीक है, एकदम आसानी से देखेंगे और बात करें यार तो एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, एकदम आसानी से आपको पूरा बना बना के लिखना भी सिखाएंगे कैसे आप ramvriksh benipuri का जीवन परिचय अपने शब्दों में बना बना के लिख सकते हो, पूरे नंबर पा सकते हो एग्जाम में। ठीक है, तो यार प्लीज़ video को आखिरी तक जरूर देखना, बहुत आसानी से आपको ramvriksh benipuri जी का जीवन परिचय लिखना सिखा देंगे। ठीक है, तो चलो देखते हैं। ठीक है, तो देखो जीवन परिचय लिखने के लिए आपको सबसे पहले केवल इतनी बातें याद होनी चाहिए, केवल इतनी बातें, बस इतना याद है तो पूरा जीवन परिचय आप लिख सकते हो। ठीक है, देखो सबसे पहले आपको ramvriksh benipuri का जन्म याद होना चाहिए। ठीक है, ramvriksh benipuri का जन्म याद होना चाहिए। जन्म इनका है सन 1902 ईस्वी, इनका जन्म हुआ था सन 1902 ईस्वी में। इनकी मृत्यु कब हुई थी? सन 1968 ईस्वी को। इनका जन्म स्थान क्या है? बेनीपुर, मुजफ्फरपुर जिला, मुजफ्फरपुर जिला के बेनीपुर नामक ग्राम में हुए थे। ये जो बेनीपुर है इसी कारण से इनका नाम पड़ा है ramvriksh benipuri, मतलब बेनीपुर वाले। ठीक है, बेनीपुरी का मतलब बेनीपुर वाले। ठीक है, और पिता का नाम इनके फूलवंत सिंह और रचनाएं की जो मेन मेन है पतितों के देश में, चिता के फूल, विद्यापति पदावली आदि। ठीक है, तो ये मेन मेन रचनाएं, बस इतना अगर आपको याद तो आप पूरा जीवन परिचय लिख सकते हो, बस थोड़ा सा समझने की बात है कैसे लिखेंगे। ठीक है, तो देखो कुछ बातें आपको इनके बारे में जाननी होंगी तभी आप लिख सकते हो। तो देखो सबसे पहले आपको पहली लाइन पे लिखना है ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी को मुजफ्फरपुर जिला के बेनीपुर नामक ग्राम में हुआ था। क्या लिखोगे? ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी को मुजफ्फरपुर जिला के बेनीपुर नामक ग्राम में हुआ था। पहली लाइन देखो यहीं से बनाना है, ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी में मुजफ्फरपुर जिला के बेनीपुर नामक ग्राम में हुआ था। फिर लिखोगे इनके पिता का नाम फूलवंत सिंह था। फिर आगे बना के देखो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा श्री ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी में बिहार के, ठीक है, जो मुजफ्फरपुर जिला बिहार में पड़ता है, तो 1902 ईस्वी में बिहार में मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुर ग्राम में हुआ था। एकदम आसान। क्या लिखा? श्री ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी में बिहार के बिहार में मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुर नामक ग्राम में हुआ था। फिर लिखा है इनके पिता फूलवंत सिंह एक साधारण कृषक थे। आपने डायरेक्ट ये भी लिख सकते हो कि इनके पिता का नाम फूलवंत सिंह था, या ये थोड़ा सा बढ़ा के लिख सकते हो कि इनके जो पिता फूलवंत सिंह थे एक साधारण कृषक थे, अर्थात एक किसान थे। ठीक है, तो इनके पिता फूलवंत सिंह एक साधारण कृषक थे, इतना लिख दिया। पहले लिखा इनका जन्म इतने में हुआ था और यहाँ पे हुआ था, इतना लिखना है। फिर उनके पिता का नाम लिख दिया। अब थोड़ा सा इनके बारे में आपको लिखना है कि इनके जीवन में क्या क्या घटनाएं हुई, इनकी शिक्षा कहाँ हुई, ठीक है, उनके बचपन की पढ़ाई कहाँ हुई और उनकी कवि मतलब इनके कवि जीवन कैसा रहा, बस यही सब बनाना है। देखो समझो अब क्या लिखना है, आपको लिखना है बचपन में ही इनके माता पिता का स्वर्गवास हो जाने के कारण इनका लालन पालन जो हुआ मौसी की देखरेख में हुआ। अब मतलब जब बचपन में जब छोटे थे तो इनकी माता जी का स्वर्गवास हो गया था, इनकी माता देखो माता पिता का स्वर्गवास, मतलब माता और पिता दोनों का स्वर्गवास हो गया था, ठीक है। बचपन में जब ये छोटे थे भैया तो इनकी माता और पिताजी दोनों का स्वर्गवास हो गया था, जिसके कारण से इनका लालन पालन इनकी मौसी ने किया। मतलब माता पिता के चले जाने के बाद इनको किसने पाला, इनकी मौसी ने पाला। तो इतना तो सिंपल से लिख लोगे ना कि लालन पालन मौसी ने किया। फिर लिखोगे मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण होने से पूर्व, अब थोड़ा शिक्षा के बारे में लिख देना, पहले लिखा इनका जीवन में इनको मतलब किसने पाला ये लिख दिया, फिर लिख दिया मैट्रिक पर, की परीक्षा, मैट्रिक परीक्षा मतलब हाई स्कूल की परीक्षा, हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण होने से पूर्व ही इनका शिक्षा क्रम टूट गया। अब देखो माता पिता तो थे नहीं भैया, तो थोड़ा दिक्कत तो रही होगी घर में, इस कारण से इनका शिक्षा का क्रम टूट गया। देखो मैट्रिक की परीक्षा मतलब हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण होने से पूर्व ही इनका शिक्षा का क्रम जो था वो टूट गया था। और मतलब शिक्षा मतलब उसमें थोड़ा जैसे शिक्षा का क्रम कह रहे हैं मतलब पढ़ाई छूट गई थी, ठीक है, शिक्षा छूट गई थी। और 1920 ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में, गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए। जो गांधी जी का असहयोग आंदोलन था उसमें ये सम्मिलित हो गए थे, ठीक है। मैट्रिक के परीक्षा उत्तीर्ण होने से पूर्व पहले शिक्षा का क्रम टूट गया, फिर 1920 ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए, ठीक है। फिर क्या हुआ, इन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया और देशवासियों में देशभक्ति की भावना जागृत की। ये देशभक्त थे, ठीक है, जिस कारण से देखो इन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया और देशवासियों सॉरी देशवासियों में देशभक्ति की भावना भी जागृत की। देखो ये असहयोग आंदोलन में जब सम्मिलित हुए तो आपको पता है देशभक्त थे, ठीक है, क्योंकि गांधी जी ने जो असहयोग आंदोलन सम्मिलित किया था उसमें सारे देशभक्त ही थे, ठीक है। तो उस पहले लिखा और 1920 ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए और इन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया और देशवासियों में देशभक्ति की भावना जागृत की, ठीक है, मतलब देशभक्ति की भावना जागृत की। फिर आगे क्या लिखेंगे आप, देखो आगे क्या लिखेंगे, ये अंग्रेजी शासन के दौरान, जब मतलब अंग्रेजों का शासन था उस दौरान देशभक्ति की ज्वाला भड़काने, यहाँ पे लिख लेना भड़काने, ठीक है, भड़काने के आरोप में अनेक बार जेल गए, ठीक है। मतलब देखो आपको ऊपर ही बताया कि अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया और देश देशवासियों में देशभक्ति की भावना जागृत करते थे, जिस कारण से इन्हें जेल भी जाना पड़ा। देखो कहा गया ये अंग्रेजी शासन के दौरान देशभक्ति की ज्वाला भड़काने के आरोप में अनेक बार जेल गए और राष्ट्रमाता के साथ साथ इन्होंने माता सरस्वती की भी आराधना की। मतलब राष्ट्रमाता अर्थात भारत माता के साथ साथ इन्होंने माता सरस्वती की भी आराधना की। फिर लिखेंगे इन्होंने अधिकांश ग्रंथों की रचना जेल में ही रहकर की। अब देखो जेल तो इन्हें कई बार जाना पड़ा शासन के दौरान देशभक्ति की ज्वाला भड़काने के आरोप में, देख सकते हो देशभक्ति की ज्वाला भड़काने के आरोप में अनेक बार जेल गए, ठीक है। और राष्ट्रमाता के साथ साथ इन्होंने माता सरस्वती की आराधना की और इन्होंने अधिकांश ग्रंथों की रचना जेल में रहकर ही की, ठीक है। और इनका निधन सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को हो गया। बस इतना लिख देना है आसानी से, ठीक है। आप क्या लिख दोगे, इनका निधन सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को हो गया। सबसे पहले देखो आपको इनके जन्म कब हुआ, फिर माता पिता, फिर उनकी शिक्षा, ठीक है, इतना सब लिखना होता है, फिर उनके बारे में लिख दो थोड़ा। तो देखो, श्री ramvriksh benipuri जी का जन्म सन 1902 ईस्वी में बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुर नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता फूलवंत सिंह एक साधारण कृषक थे। बचपन में ही इनके माता पिता का स्वर्गवास हो गया, जिसके कारण से लालन पालन मौसी ने किया और मैट्रिक अर्थात हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण होने से पूर्व ही इनका शिक्षा क्रम अर्थात पढ़ाई का क्रम टूट गया और 1920 ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए। इन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया और देशवासियों में देशभक्ति की भावना जागृत की। ये अंग्रेजी शासन के दौरान देशभक्ति की ज्वाला भड़काने के आरोप में अनेक बार जेल गए। राष्ट्रमाता के साथ साथ इन्होंने माता सरस्वती की भी आराधना की, अर्थात उनकी भी आराधना की, माता सरस्वती की। और इन्होंने अधिकांश ग्रंथों की रचना जेल में रहकर की। फिर लिख देना इनका निधन कब हुआ था, सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को। देखो हमने यहाँ पे आपको बताया था मृत्यु कब हुई थी इनकी, उन्नीस सौ अड़सठ, जन्म उन्नीस सौ दो ईस्वी। अब आपको थोड़ा सा इनके साहित्य के बारे में लिख देना है, इनको साहित्य में क्या स्थान मिला हुआ था। तो देखो साहित्य में स्थान, बेनीपुरी जी ने हिंदी की विविध विधाओं में साहित्य सृजन किया है या साहित्य रचनाएं की हैं। देखो बेनीपुरी जी ने हिंदी की विविध विविध विधाओं विविध विधाओं, ठीक है, विविध विधाओं में साहित्य सृजन किया है। फिर भी वे ललित निबंधकार, रेखा चित्रकार, संस्मरण लेखक तथा पत्रकार के रूप में विशेष उभर कर आए हैं। ये शब्दों के जादूगर, भाषा के सम्राट और व्यंग्य प्रधान चित्रात्मक शैली के समर्थ लेखक हैं। इतना आपको लास्ट में लिख देना, ठीक है। साहित्य में इनका क्या स्थान था ये पूछा जाता है ना, तो साहित्य में स्थान था बेनीपुरी जी ने हिंदी की विविध विधाओं में साहित्य सृजन किया है। फिर भी वे ललित निबंधकार, रेखा चित्रकार, संस्मरण लेखक तथा पत्रकार के रूप में विशेष उभर कर आए हैं। ये शब्दों के जादूगर, भाषा के सम्राट और व्यंग्य प्रधान चित्रात्मक शैली के समर्थक लेखक हैं, ठीक है। तो ये आपको साहित्य में स्थान लिख देना। तो भैया ये है आपका जीवन परिचय ramvriksh benipuri जी का, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और एक बार आप डिस्क्रिप्शन पे प्लेलिस्ट भी चेक कर लेना, आपको और भी जीवन परिचय मिल जाएंगे। Okay, thanks for watching this video.